बिस्मिल्ला रख्मान ररहीम अस्सलाम अलेकुम वेलकम टू हल्दी देशी कोकिंग आज की वीडियो में मैं यह ड्राइप फ्रूट और आटे के लडू बनाने जा रही हैं तो रेस्पी को शेयर करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज लाइक ह हो तो लाइक कीजिए और शेयर चलते हैं वीडियो की तरफ जी इसके लिए मैंने क प्याली यह है प्याक आटर और थि प्याली और आद हधी पैली ए लिए इस दि के ऐसाभ से मैंने जिए गूड लिए गूड कम या ज्यादा है झाल आप्ने पेश्कब सह divisions को जदि मैंने व्हिंत तेट लिए जे लिए है बूड मउखाना चाल मेवे वद दाम ये सुखी खजूर जिसको च्छोहरा कहते हैं और पिसावा नारियल और ये गोंद तो अब इनको मैं फ्राइ करूंगी सारी चीज़ों को बारी बारी ये इसको तो नहीं करना पड़ेगा िखे इन चीज़ों को मैं फ्राइ करती हैं ये च्छोहरे की गुठ्लिया निकालके इसको पीस लेते हैं, इसके साथ अलाची और देसी घी जाएगा, काम शुरू करते हैं, सबसे पहले हम तिल को रोस्ट करते हैं, इसमें मैंने ओइल या इसमें देसी घी में योज किया, इसके ऐसे फ़ोड़ा सा फोनना है, मसलका सा फ्राई करना है, कोड़ों को जी दाल के हम गोन को पराखने, गोन लिपते हैं, बूल भूल रही है, यह इस पार में आ लिए, फूल रही है सारी, मैं ज्यादा चुआ है, ज्यादा बरीखनी करूँ, बस थोड़ा थोड़ा कर दें, यह अख्रोड भी डाल देती हूं, यह चोहारे, अख्रोट और बदाम इस तरह के बरीख हुए है, ना ज्यादा बरीख ही है ना मोटे की है, अब गोंती मैं इस तरह का बरीख हुए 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 अजिए हुए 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 गी डालके अटा बों देंगे नहीं झाल झाल आटे को और बिसंद को अलग अलग भूनेंगे जो मैं पहले आटा भूनते ही बिसंद उसके बाद भूनेंगे आटे को तब तक भूनना है कि इसका कलर गॉल्डन सा हो जाए यह देखें हो गया गॉल्डन हमें ऐसा ही कलर चाहिए था अब यह पेंदे से चिक्षुना शूरू हो गया आटा इतनी अच्छी खुश्बू आ रही है सारा घारच वे महका होगा है खुश्बू से अब इसको हम निकाल लेते हैं इसके बाद सूजी और बेसन को भून लेते हैं झालाओ को झारया है सम को कित कैसी महत्भी वेकाशन को कि फूल्ञ शुश्वबू से ओज़ खुश्चक्तार सम लेता है az को के से लाग तक ओट को रध बिश्यत रवह कोंछी चाहcionा है सूजी बेसन भी घुन गया, अब साच इपना शुरू हो गया, इसको हम निकाल लेते हैं, तो इसके बाद घुर्टी बार ये, घुर्बुनेंगे, किताता है कि एक तो चुर्वा सादый पेली हमेनगा है गुर मेल्ट हो गया है अब इसका फ्लेम लो करते हैं पहले मैं मेडियूम फ्लेम पे सारा काम कर रही थी अब फ्लेम लो कर देते हैं चाहे दो बांध भी कर सकते हैं बांध कर दें अब इसमें सारी चीदें शामिल करते हैं पहले में फ्लेम बंद कर दिये जाल ना जाए अब यह मैंने करश किये थे मेवे खजूरें बदाम अकरोट सारा मैंने बरी बरी कर लिया कर दोग्मिल तिल और यह बरी किया वतन फूल मुखाने सारा कुछ शामिल कर लेंगे एजे भखी में आल मुखाने सबती far गो है एला ही झाल है और ले पर सबारी कर अजब必़क्त है यहीं तो रहुशा में कर्वेती इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए ठंडा करना है इतना ठंडा करने के बाद में यह हाथ लगाएं तो मैंने कुछ लड़ू इसके त्यार कर लिए बाकी मैं वैसे रहने दूँगी इसमें खश्खास नहीं डाल भी थी खश्खास आप शामिल कर लिए तो यह मैं वैसे छोड़ देती पंजीरी की तोर पर खाया जाएगा यह तुझे यह त्यार हो गया यह थी हमारी वीडियो अमीद है आपको पिसंद आई होगी इसको सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में अल्ला आफिस लिए यह तुछ झाफिस आपको लिए झाल झाल